हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है electric work centre YouTube channel में। दोस्तों इस वीडियो में देखेंगे, जानेंगे घर में इलेक्ट्रिक लाइन में ऑटोमेटिक स्टेबलाइजर का कनेक्शन कहां पे किस तरह से किया जाता है। बहुत ही आसानी से इस वीडियो में आपको समझाया बताया गया है। इस वीडियो को देखने के बाद कहीं पे भी घर हो, दुकान हो, ऑफिस हो, वहाँ पे आप ऑटोमेटिक स्टेबलाइजर का कनेक्शन कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे एक एनर्जी मीटर है, एक डीपीएमसीबी है, एक मेन स्विच है और एक ऑटोमेटिक स्टेबलाइजर है। अगर आप ये जानना चाहते हैं इसका कनेक्शन तो आप इस वीडियो को ए टू जेड कंप्लीट पूरा जरूर देखिए। तो चलिए अब कनेक्शन यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले कुछ वायर का टुकड़ा लेंगे। यहाँ पे जो वायर का साइज है 2.5 mm का वायर हमने लिया है। बाकी जो भी मेन बोर्ड होते हैं या कनेक्शन होते हैं, लोड के हिसाब से वायर का साइज होता है। बहुत सी वीडियो में हमने बताया हुआ है, मेरे चैनल में वीडियो है, आप उन वीडियो को देख सकते हैं। सबसे पहले एनर्जी मीटर हम लिया है। यहाँ पे स्क्रू ड्राइवर से जो कनेक्शन कवर है, कनेक्शन पॉइंट का कवर, इसको खोल करके हम यहाँ से हटा दिए। अब यहाँ पे कनेक्शन करेंगे। सबसे पहले मीटर से ही स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले वाला जो कनेक्शन पॉइंट कनेक्टर है, इसके अंदर फेज लाइन इनपुट होता है। और यहाँ पे एक सवाल किसी के मन में आएगा, वो क्लियर कर देते हैं। ये जो एनर्जी मीटर है नॉर्मली मार्केट से हम खरीदे हुए हैं, इलेक्ट्रिक शॉप पे मिलता है, किसी भी तरह से बिजली विभाग या गवर्नमेंट के तरफ से इशू नहीं किया गया है। ये क्लियर है कि हमने इंडिविजुअली मार्केट से परचेज किया हुआ है। तो यहाँ पे जो पहला कनेक्टर पॉइंट था, इसके अंदर फेज लाइन हमारा इनपुट होता है, तो फेज लाइन इनपुट हो गया। उसके बाद दूसरे वाले कनेक्टर पॉइंट में न्यूट्रल लाइन इनपुट कनेक्शन किया जाता है, तो यहाँ पे न्यूट्रल लाइन इनपुट कनेक्शन हो गया। अब इसके बाद जो तीसरा वाला कनेक्टर पॉइंट होता है, न्यूट्रल लाइन आउटपुट होता है इस मीटर से, ये ध्यान होना चाहिए। ये हम कर रहे हैं आउटपुट न्यूट्रल लाइन। इसके बाद हम कर रहे हैं यहाँ पे आपका फेज आउटपुट कनेक्शन, जो लास्ट वाला चौथा पॉइंट है, तो यहाँ से हमारा फेज लाइन आउटपुट होता है। अभी इसके अंदर हम लाइन नहीं दिया है, कनेक्शन कंप्लीट करने के बाद लाइन देंगे और आपको चेक करके दिखाएंगे। इससे आगे बढ़ने से पहले हम बात करेंगे यहाँ पे अनअकैडमी के बारे में। यहाँ पे आपको हर कैटेगरी का आपको स्किल मिल जाता है। अगर आप एक गेट की तैयारी कर रहे हैं तो आप अपना एक अच्छा रैंक बना सकते हैं। यहाँ पे आप सब्सक्रिप्शन ज्वाइन कर सकते हैं और चाहे किसी भी फील्ड से हैं, आप यहाँ पे स्किल को गेन कर सकते हैं। यहाँ पे इलेक्ट्रिकल तो आपको मिलेगा ही कि इलेक्ट्रिकल सब्जेक्ट का हमें नॉलेज चाहिए, लेकिन इलेक्ट्रिकल के साथ यहाँ पे और भी बहुत सारे कैटेगरी जैसे सिविल होता है या हम मैकेनिकल की बात करें या किसी भी कैटेगरी आप जा सकते हैं, आप सब्सक्रिप्शन ज्वाइन कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको इनका ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक और कूपन कोड मिल जाएगा इलेक्ट्रिक टेन। अगर आप इसे यूज करेंगे तो आपको 10% का डिस्काउंट भी मिलेगा। अब चलिए इसके आगे हम बात करते हैं किस तरह से कनेक्शन करेंगे। जो हमारा मीटर से आउटपुट कनेक्शन होगा वो हम यहाँ पे डीपीएमसीबी लगा रहे हैं। इसके जगह पे आइसोलेटर, एसपीएन या मेन स्विच भी लगा सकते हैं, लेकिन एमसीबी या आरसीसीबी बेस्ट होता है तो एमसीबी हम लगा रहे हैं। राइट साइड फेज लाइन का कनेक्शन कर रहे हैं और लेफ्ट साइड न्यूट्रल लाइन का कनेक्शन करेंगे। आप चाहें तो लेफ्ट फेज और राइट न्यूट्रल कर सकते हैं, पर यह बेस्ट होगा कि लेफ्ट साइड न्यूट्रल और राइट साइड फेज कनेक्शन किया जाए। तो मीटर से आउटपुट और एमसीबी में इनपुट कनेक्शन यहाँ पे कर दिया गया। अब यहाँ पे एमसीबी के आउटपुट में जो कनेक्शन होगा वो हमारा स्टेबलाइजर का कनेक्शन होगा। स्टेबलाइजर में इनपुट लाइन होगा। ये स्टेबलाइजर हमारा एसी का स्टेबलाइजर है, तो इसमें कनेक्टर पॉइंट नहीं मिलेगा। इनपुट के लिए यहाँ पे केबल है, आउटपुट के लिए कनेक्टर पॉइंट है। जैसे यहाँ पे ये केबल है हमारा एसी इनपुट यानी एसी लाइन इनपुट के लिए, और यहाँ पे देखेंगे तो Red है, ब्लैक न्यूट्रल है, Red फेज है और बडी अर्थ का ग्रीन है। अगर यही चीज़ कनेक्टर में देखेंगे तो आपको कनेक्टर में एल, एन और अर्थ के लिए है। अगर इनपुट के लिए यहाँ पे कनेक्टर दिया जाता है तो ये केबल के जगह पे इनपुट का कनेक्टर हो रहेगा, बस और कोई चेंज नहीं होगा। और ये एसी का स्टेबलाइजर है, ये घर में भी यूज किया जाता है, एसी के लिए स्पेशली तो है ही। बडी अर्थ का यहाँ पे वायर है, अगर बडी अर्थ का Wiring है तो ज़रूर कनेक्शन कीजिए, सेफ रहता है सेफ्टी के लिए। अब यहाँ पे हम कनेक्शन करेंगे तो एसी का इनपुट जो लाइन होगा वो इस एमसीबी से आउटपुट लाइन होगा। तो यहाँ पे फेज लाइन हम कनेक्शन कर रहे हैं। नीचे इनपुट में भी राइट साइड हमने फेज किया था तो आउटपुट भी राइट साइड फेज कनेक्शन करेंगे। इसके बाद हम लेफ्ट साइड यहाँ पे न्यूट्रल जो लाइन का वायर है इसका कनेक्शन करेंगे। इस एमसीबी से हमारा लाइन आउट किया और ये गया हमारे स्टेबलाइजर के इनपुट लाइन, यानी स्टेबलाइजर के अंदर इनपुट। यहाँ पे कनेक्शन करते समय अगर आपको लग रहा है वायर लूज है तो बड़ा स्क्रू ड्राइवर लीजिए और प्रॉपर तरह से सही तरह से ज़रूर कनेक्शन कीजिए, किसी भी तरह का लूज नहीं होना चाहिए। यहाँ पे ये कनेक्शन हो गया। अब हमें कनेक्शन करना है इस स्टेबलाइजर से आउटपुट लाइन का। तो यहाँ पे दो वायर लिए हैं, एल यानी फेज लाइन, यहाँ से आउटपुट कनेक्शन हमें करना होगा। तो यहाँ पे फेज के लिए हम कनेक्शन कर रहे हैं, ये हो जाएगा हमारा फेज लाइन। और इसके बाद है हमारा एन यानी न्यूट्रल लाइन, यहाँ से आउटपुट हो जाएगा। और बडी अर्थ का यहाँ पे पॉइंट हम छोड़ देंगे, लेकिन बडी अर्थ का कनेक्शन किस तरह से होता है Wiring करने के बाद बहुत सी वीडियो में हमने बताया हुआ है, मेरे चैनल में है, आप उन वीडियो को देख लीजिए। बस बडी अर्थ का वायर ला करके यहाँ पे कनेक्ट कर देना है, यानी कनेक्शन कर देना है।
यहाँ पे आउटपुट जो दो वायर का कनेक्शन किए हैं, अब इसको कनेक्शन करेंगे हम एक मेन स्विच में। यहाँ पे हम मेन स्विच लगा रहे हैं, लेकिन इसके जगह पे अगर आप एमसीबी लगाएं तो और अच्छी बात है, आरसीसीबी लगा दे, आरसीबीओ लगा दे तो और अच्छी बात है। हम यहाँ पे मेन स्विच लगा रहे हैं। मेन स्विच का जो स्क्रू है ऊपर का कवर, इस स्क्रू को यहाँ पे हम खोल रहे हैं। स्क्रू खोलने के बाद ऊपर हमारा एन टू है, एल टू है, तो यानी ऊपर आउटपुट हो गया, और एन वन एल वन है तो ये इनपुट हुआ। तो यहाँ पे इनपुट हम कनेक्शन कर रहे हैं, तो ये है हमारा एन वन, तो यहाँ पे न्यूट्रल लाइन इनपुट कनेक्शन हो जाएगा। तो इसके अंदर प्रॉपर तरह से इस तरह से वायर को डाल करके कनेक्शन कर लेंगे। सेम उसी तरह से एल वन यानी राइट साइड हमारा फेज है तो राइट साइड में फेज डालेंगे, कनेक्शन कर लेंगे, और हमारा लेफ्ट साइड न्यूट्रल है तो न्यूट्रल कनेक्शन कर लेंगे। अब यहाँ पे आउटपुट में हम एक बल्ब होल्डर लिए हैं चेक करके आपको दिखाने के लिए। इसके जगह पे आप अपने घर, दुकान, ऑफिस या किसी भी प्रॉपर्टी पे लगा रहे हैं, इस तरह से कनेक्शन कर रहे हैं, उस वायर का यानी उस लोड का कनेक्शन आपको करना है। बस हम चेक करके दिखाने के लिए यहाँ पे बल्ब होल्डर लिए हैं। तो न्यूट्रल के सामने न्यूट्रल कनेक्शन कर लिए। अब यहाँ पे फेज के सामने हम फेज कनेक्शन कर लेंगे। इसके अंदर जैसे हम इस तरह से डाल दिए और डालने के बाद यहाँ पे फेज लाइन हम कनेक्शन कर लिए। यहाँ पे कनेक्शन कर लेने के बाद इसका जो कवर है, इस कवर को लगा देंगे। जैसे इसके अंदर इस तरह से हम डाल रहे हैं, अच्छी तरह से इसको डालेंगे और इसका जो स्क्रू है इसको हम कस लेंगे। तो चलिए यहाँ पे इस तरह से स्क्रू को हम कस रहे हैं और यहाँ पे स्क्रू को कस लिए। अब इसके अंदर हम लाइन दे करके चेक करके आपको दिखाएंगे कि ये किस तरह से हमारा काम कर रहा है। और यहाँ पे सबसे पहले एक बार समझ लेते हैं कनेक्शन किस तरह से हुआ है। जो हमारा main line है ना, वो आया है सबसे पहले एनर्जी मीटर में, यहाँ पे फेज न्यूट्रल, उसके बाद आउटपुट होकर डीपीएमसीबी में, डीपीएमसीबी के बाद स्टेबलाइजर में, और स्टेबलाइजर के बाद मेन स्विच में, मेन स्विच के बाद जो लोड है हमारा उसके अंदर, यानी एक बल्ब होल्डर है, आपके घर का लोड हो सकता है। ये कनेक्शन कंप्लीट हो गया। अब यहाँ पे हम लाइन देंगे। जब लाइन देंगे ना तो जो हमारा एनर्जी मीटर है इसका इंडिकेटर ऑन हो जाएगा, अभी बंद है। अब यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, अब इसके अंदर लाइन दे रहे हैं, एक तरफ से हमारा एक बंदा है जो लाइन अभी चालू करेगा। तो यहाँ पे देखिए ये रेड कलर का इंडिकेटर हमारा ऑन हो गया, यानी इस मीटर में लाइन आ गया। अब यहाँ पे इससे एमसीबी को ऑन करेंगे, स्टेबलाइजर में लाइन आएगा। तो यहाँ पे देखिएगा, ये देखिए पाँच चार तीन दो एक, यानी पाँच सेकेंड का इसके अंदर टाइमर लगा हुआ है। और देखिए आईपी यानी इनपुट वोल्टेज एक सौ बिरासी वोल्ट आ रहा है। उसके बाद यहाँ से आउटपुट हमारा जो है वो है ओपी दो सौ तेरह। अब ये बना करके दे रहा है दो सौ तेरह वोल्ट। अब मेन स्विच को ऑन करते हैं, यहाँ पे बल्ब ऑन हो जाएगा। चलिए यहाँ पे मेन स्विच ऑन कर दिया और बल्ब ऑन हो गया। यहाँ पे एक चीज़ आपने ध्यान दिया, वोल्टेज जो इनपुट वोल्टेज होता है वो लोड पे आपका चेंज हो जाता है। जैसे I P एक सौ अठहत्तर है, ऑफ कर दिए लोड तो यहाँ पे आपका बढ़ गया, लेकिन जो आउटपुट होता है वो लगभग एक बराबर रहता है। अब जैसे देखिए ये I P हमारा आया, ये है एक सौ तिरासी, ऑन कर दिए तो ये कम हो जाएगा एक सौ अस्सी, वोल्टेज ड्रॉप होता है इनपुट का। यही काम होता है ऑटोमेटिक स्टेबलाइजर का। इनपुट लाइन वोल्टेज कम ज़्यादा है उससे कोई मतलब नहीं है, ये एक बराबर आपका वोल्टेज बना करके आउटपुट करता है। इस वीडियो में आपने देखा कि एक एनर्जी मीटर, एक डीपी मेन स्विच, एक डीपी आपका एमसीबी और ऑटोमेटिक स्टेबलाइजर का कनेक्शन कैसे किया जाता है। इस सेटअप को आप किसी बोर्ड पे भी लगा सकते हैं और इसी तरह से कनेक्शन कर सकते हैं।